अगर we hack A? आज हम बनाने वाले हैं बहुत फेमस अरेबिन डिजर्ट लोकेमाथ जो कि बहुत टेस्टी होते हैं और उपर से बहुत क्रिस्पी होते हैं और अंदर से बहुत सॉफ्ट जूसी होते हैं तो चलें रस्पी स्टार्ट करते हैं सबसे पहले एक कप मैंदा लेंगे हैं उसमें अगर आप इस नहीं डालना चाहते हैं तो हाफ टी स्पून बेकिंग पाउडर और हाफ टी स्पून बेकिंग सोडा डालने तो अगर आप इस नहीं डाल रहे हैं तो यह दोनों चीज़े डालने हैं और अब हम डालेंगे एक टेबल स्पून कॉर्ण फ्लार और दो टेबल दही अब हम इसमें डालेंगे एक टेबल स्पून ऑईल आप चाहें तो घी भी ले सकते हैं और इन सब टीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसी मिक्स करने के बाद हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे यह ची से मिक्स हो गया है अब हमangen तोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे पानी लिएक वाम लेए अलका सब गर्म होना चाहिए पानी इसको ची से मिक्स कर देंगे और इसकर थोड़ा थिक सबगाव्म बैटर बनाना है इस तरह बेटर होना चाहिए और जब इतना हो जाया बेटर इस consistency का तो आप पानी और ना डालें देखें इस तरह से होना चाहिए काफ़ी थिक सा और अब हम पानी नहीं डालेंगे और इसको बहुत अच्छे से बीट करेंगे लगबख चार से पांच मिनिट के लिए ताकि य मैंने हाफ कप पानी उसके है आपको ज्यादा की भी ज़रुवत पर सकती है तो देखें अभी तो यह इस तरह का कंसिस्टेंसी है इसकी लेकिन हम जब इसको बहुत अच्छे से बीट कर लेंगे तो यह और स्मूध हो जाएगा नुकेमत एक बहुत फेमस अरीबिन डेजर्ट है यूजिली इसकी उपर से डेट सिरप डाले जाता है इसकी डंपलिंग्स बनाई जाती है और उपर से डेट सिरप डाला जाता है लेकिन आप चाहें तो शुगर सिरप भी बना सकते हैं जो कि मैं आपको आगे बताऊंगी कैस समूध तो इसको बहुत अच्छे से पेट लेना है वहां है तो चार से पांच मिनिट पेटने के बाद दिखें इस तरह की आपके सिंटेंसी हो गई है यह फ़फी सा हो गया है और स्मूध कंसिस्टेंसी हो गई है इसकी अब हम इसे राइस करने के लिए राखेंगे अबस तो लगबग 2-3 घंटे भी लग सकते हैं, तो बस इसे cover करकर रख देंगे, राइस होने के लिए जब तक हम इसकी शुगर सिरप बनाते हैं, शुगर सिरप बनाने के लिए यहां पर मैं 2 कप चीनी ले रही हूं, और अब हम इसमें डालेंगे 1 कप पानी, और half lemon juice, तो lemon juice हम क्र इसलिए डाल रहे हैं, इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे, और medium flame पर इसे पकाएंगे, लग बग 4-5 मिनिट के लिए, यसे मैंने कहा, इसमें डेट सिरप डाला जाता है, तो आप अगर healthier option चाहते हैं, तो डेट सिरप भी डाल सकते हैं, डेट सिरप से भी है, बहुत टेसी ल चाहिए हमें, हम इसको लेंगे, देखें इस तरह हलका सा एक तार आना चाहिए इसमें, ये तोड़ी स्टिकी सी आपको लगेगी, देखें इस तरह होना चाहिए, बस अब हम flame को off कर देंगे, और इसमें डाल देंगे एक टी स्पून इलाइची पाउडर, आप चाहें तो इसकी जगा vanilla essence भी डाल सकते हैं और इसको mix कर देंगे, चाशनी को हम side में रखेंगे से mix करने के बाद, और हम चलते हैं dumplings बनाने की तरफ, तो देखें ये rice हो गया है, और देखें इस तरह की consistency हो गई है इसकी, इसमें इस तरह के air bubbles देखेंगे आपको, तो ये rice हो गया है करेंगे और फिर low to medium flame पर इसे fry करेंगे दो मिनिट के लिए, उसके बाद flame को medium कर दे गया, और medium flame पर इसे पकाएंगे जब तक ये golden brown ना हो जाए, तो देखें ये अच्छे से golden brown हो गए है, अब हम इसको निकालेंगे इसको हमने चाशनी में डिप कर लिया है, चाशनी किसी deep bowl में डे लें ताकि इसमें अच्छे से डिप हो सकें और इसको 8-10 मिनिट के लिए इसी मेराने देंगे आच से 10 मिनिट बाद हम इसे निकाल लेंगे, और से हम तिल डाल देंगे, आप चाहें तो नहीं डालें लेकिन इससे प्रेजेंटे बिल लगते हैं आपको कैसी लगी रेसिपी मुझे comment section में बताएं और अकर चानल के subscribe नहीं किया है तो please subscribe, thanks for watching मुझे टिसे रुछ झालें गार्माश के तो रहीं नहीं किया है वालें डालें अकर देंगे, आपको किया है झाल झाल